प्रश्न चौबीस, सरल करें। प्रश्न चौबीस का क, आठ प्लस पाँच गुना चार माइनस पैंतीस भागा सात। तो आठ प्लस पाँच गुना चार माइनस पैंतीस भागा सात। तो यहाँ पे भाग का भी चिन्ह है, गुना का भी चिन्ह है, प्लस का भी चिन्ह है, माइनस का भी चिन्ह है। तो पहले कौन होगा? तो बोडमास के नियम के अनुसार पहले होता है भागा, फिर गुना, फिर जोड़ और अंत में घटाव। तो लिखेंगे आठ प्लस पाँच गुना चार माइनस, अब देखिए पैंतीस को सात से भाग देंगे, पहले भागा होगा तो पैंतीस को सात से भाग देंगे तो सात पचे पैंतीस, यानी पाँच आ जाएगा। पैंतीस को सात से भाग देंगे तो पाँच आएगा। अब करेंगे गुना, भाग के बाद गुना, तो पाँच गुना चार होता है बीस, पाँच चौक बीस। अब जोड़ करेंगे तो आठ और बीस को जोड़ेंगे अट्ठाईस हो जाएगा। अब घटाएंगे, अट्ठाईस में से पाँच घटाएंगे तो तेईस आ जाएगा। तो इसका उत्तर आ गया तेईस। ख, दो प्लस सात माइनस आठ भागा चार प्लस दो गुना तीन। तो देखिए प्लस का चिन्ह है, माइनस का चिन्ह है, भागा का चिन्ह है और गुना का चिन्ह है। तो बोडमास के नियम के अनुसार पहले भागा होगा, फिर गुना होगा, फिर जोड़ होगा और अंत में घटाव होगा। तो लिखेंगे दो प्लस सात माइनस, अब आठ को चार से भाग देंगे तो चार दूना आठ होता है, तो यहाँ पे दो लिखेंगे, प्लस दो गुना तीन, इस तरह लिख लेंगे। आठ को चार से भाग देंगे तो दो आ जाएगा। तो दो प्लस सात माइनस दो प्लस, अब दो गुना तीन, दो गुना तीन आ जाएगा छः। तो भाग के बाद गुना होगा, अब गुना के बाद क्या करेंगे, जोड़। तो सात और दो को जोड़ेंगे नौ आ जाएगा, माइनस दो प्लस छः, इस तरह लिख लेंगे, सात दो नौ। अब देखिए नौ और छः को जोड़ देंगे, देखिए नौ प्लस में है, इसके आगे कोई चिन्ह नहीं है तो प्लस में हुआ, छः भी प्लस में है तो नौ और छः को जोड़ेंगे तो पंद्रह, अंत में दो को घटा देंगे पंद्रह से। तो नौ और छः को जोड़ दिए क्योंकि दोनों प्लस में है, इसका मतलब दोनों को जोड़ना है, तो नौ छः पंद्रह हो गया, पंद्रह माइनस दो बराबर तेरह। तो इसका उत्तर आ गया तेरह।